हेलो स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ेंगे ए operator के बारे में। हम लास्ट लेक्चर में positive sequence vector, negative sequence vector और ज़ीरो सीक्वेंस वेक्टर पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। तो operator ए का मीन्स देखो यहाँ लिखा हुआ है ना, operator ए का मीन्स होता है उसका मैग्नीट्यूड, जैसे कि ए मान लीजिए, और मैग्नीट्यूड उसका लेंगे हम वन, एंगल आएगा वन ट्वेंटी डिग्री। अब जैसे मान लीजिए आपका लिखा हुआ है ए आई, तो ए आई का मतलब अब ए का मैग्नीट्यूड कितना है वन, तो वन इंटू आई कितना हो जाएगा आई। तो इसीलिए यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है आई, क्योंकि हमने क्या लिया हुआ है ए बराबर होता है वन एंगल वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है ना, ये होता है। तो अब ए इंटू आई अगर हमने लिखा, देखो ए इंटू आई अगर मैं लिखूंगा तो इसका मतलब वन इंटू आई कितना हो जाएगा आई, और एंगल कितना है वन ट्वेंटी डिग्री, वही रहने वाला है। और अगर हम एंगल वन ट्वेंटी डिग्री को अगर हम चेंज करेंगे रेक्टेंगुलर फॉर्म में तो वो क्या आ जाएगा कॉस वन ट्वेंटी प्लस के जे साइन वन ट्वेंटी। कॉस वन ट्वेंटी की वैल्यू होती है कितनी, कॉस वन ट्वेंटी की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट फाइव और साइन वन ट्वेंटी की ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स। तो यहाँ से ए बराबर अगर मुझे लिखना हो तो हम क्या लिखेंगे, ए बराबर देखो ए बराबर हम लिख देंगे यहाँ से माइनस के ज़ीरो पॉइंट फाइव प्लस के जे ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स, ठीक है। उम्मीद आपको समझ आ गई होगी बात। चलिए अब देखिए, अब हमने क्या करा, हमने ए इंटू आई करा था, जैसे ये वेक्टर क्या है आई, ए आई कर दिया तो क्या हो गया वो प्लस वन ट्वेंटी डिग्री ना, I at an angle one twenty degree हो गया, तो देखो ये वन ट्वेंटी डिग्री पहुंच गया। अब हमने अगर ए स्क्वायर कर दिया तो ए स्क्वायर का मीन्स कितना हो जाएगा, देखो ए स्क्वायर का मीन्स है ए इंटू ए। अब ए कितना है वन, देखो तो यहाँ पे ए कितना है, ए है, एक सेकेंड, ए है यहाँ पे one at an angle one twenty degree, दूसरा ए क्या होगा वन ट्वेंटी डिग्री। मल्टीप्लिकेशन जब भी हम करते हैं तो एंगल क्या हो जाते हैं, ऐड हो जाते हैं। इसका मीन्स ये हो जाएगा one at an angle two forty degree. समझ आ गया बात, ठीक है। इसका मतलब ए स्क्वायर आई, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, आई इंटू में टू फोर्टी डिग्री। तो देखो यहाँ से अगर मैं देखूं तो आई से देखो कितना पहुंच गए टू फोर्टी डिग्री, ये कितना है टू फोर्टी डिग्री है, ठीक है। समझ आ गई बात। चलिए तो ये कितना हो गया टू फोर्टी डिग्री। तो ए स्क्वायर की वैल्यू अगर मुझको निकालनी हो तो कितना हो जाएगा, देखो ये कॉस टू फोर्टी और साइन टू फोर्टी, इनकी वैल्यू पुट कर देंगे तो माइनस के जीरो पॉइंट फाइव और माइनस के पॉइंट एट सिक्स सिक्स, ठीक है ना। ऐसे अगर ए क्यूब निकालना हो तो ए क्यूब कितना हो जाएगा, देखो तो ए क्यूब हम लिखेंगे one at an angle one twenty degree इंटू में one at an angle 120 degree, ऐसे ही 120 डिग्री। तो 120 प्लस 120 प्लस 120 कितना हो जाएगा ये? ये हो जाएगा 360 डिग्री, ठीक है ना। और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो कॉस 360 कितना होता है, 1 होता है, साइन 360 कितना हो जाएगा, 0। तो आई इंटू वन करेंगे तो कितना मिल जाएगा, आई। इसका मीन्स ए क्यूब हमारा कितना निकला, ए क्यूब निकला 1, ठीक है ना। ये operator हो गया। अब क्वेश्चन इस तरीके से आ जाता है आपको कि 1 plus A plus A square, इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है ना। इसकी वैल्यू आपको पूछी जाती है, तो हम कैसे निकालेंगे, देखो 1 प्लस ए कितना है, ए है माइनस के 0.5 और प्लस के जे पॉइंट एट सिक्स सिक्स, ठीक है, लिख लीजिएगा आप। अब हमको अगर वो निकालना हो क्या, ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर क्या होता है, माइनस के 0.5 minus J point eight six six. तो देखो माइनस के J point eight six six से प्लस का J point eight six six cut जाएगा, और माइनस का 0.5 और माइनस का 0.5 हो जाएगा माइनस का 1, और प्लस 1 और माइनस 1 कितना हो जाएगा, 0। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ओवरऑल 0। इसका मीन्स 1, इसका मीन्स क्या हुआ, 1, एक second, 1 plus A plus A square बराबर कितना आएगा, 0, ठीक है ना। बिल्कुल सिंपल है, इसको आप कर सकते हैं इस तरीके से। तो आज के लेक्चर के लिए ए operator ही, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे सीक्वेंस कंपोनेंट हम कैसे निकालते हैं, ठीक है। इस लेक्चर के लिए इतना ही।